यलास्ट पॉर्षन है आज हमारे लेक्षर का तीन टॉपिक हम कवर करेंगे डिफ्रेंच बिट्विन प्रियॉज और याइड्ज के बारे में भी पढ़ेंगे और हम हैपेटाइट्थ पारेंगे यहाँ प्हले जाँ रहे हैं critical opinion है हमारा तो हमें जादा अच्छा समझ में आएगा ठीक ये रहा वाइरोइड्स और ये रहा प्रियोंज बिटा वाइरोइड्स जो है वो इस चेप्टर में मेंशन होना justifiable है इसलिए क्योंके वाइरोइड्स जो है वो RNA के molecules तो जरूर है न genetic information इनके पास तो जरूर है न लेकिन प्रियोंज का इस चेप्टर में होना मुझे नहीं समझ में आता इस जस्टिफाइबल क्यों ये प्रोटीन के molecules हैं इनका तालुक वाइरोइड्स के साथ दूर दूर तक नहीं है इसमें अगर something is short I think this is the envelope और अगर viral envelope हो जाता तो ये genuinely viral virus कहलाता क्योंकि genetic information जबूर है ये वाले protein के molecules हैं इनका तालुक viruses से नहीं है infectious proteins हैं जो के हमारे अपने cellular DNA की information से कहीं decode होने की वज़ा से miscoding होने की वज़ा से कुछ special किसम के protein बन जाते हैं हमारी body में जिने हम prions केते हैं तो हम लोग इसको tabulated form में समझने के लिए पढ़ लेते हैं हमें ज़्यादा अच्छा समझ में आ जागा ठीक इसको यहां पर एक ऐसे लिप के लिए बादेते हैं and then we will separate prions and and virons सबसे पहली बात यह prions की they are made up made up of only protein of only protein यह सिर्फ और सिर्फ protein उसलिए infectious protein भी कहा जाता है infectious infect करने वाले वीमार करने वाले infectious protein ठीक जबके why रोइड क्या है they are single stranded single stranded rna's with double strand portion double strand कहीं कहीं इसमें double strand भी हो सकता है वरना portion वरना यह single stranded rna है ठीक हो क्या they infect only they infect only animals यह सिर्फ animal के अंदर पाए जाते हैं plants में इनका इनकी मौज़गी नहीं पाए जाती यहां पाए रहते हैं they infect only plant यह उसके अंदर replicate करते रहते हैं कहीं कहीं अपने protein भी बनवा लेते हैं generally नहीं कभी कभी अपने protein बनवा लेते हैं कभी यह खुद enzyme के तुर्पे आप याद होगा enzyme के अंदर एक portion हमने पढ़ा था जिसमें हमने यह कहा था enzyme का यह वो RNA थे बिटा जो असल में रहते हैं वो enzyme थे क्योंकि वायरोइट जो हैं वो कभी कभी behave कर जाते हैं as a as an enzyme तो यहां पर आलता हूँ आपस they infect only plants ठीक they are filamentous धागों के जैसे होते हैं prions filamentous हैं धागों के जैसे हैं in structure और यह they are circular in structure they are circular RNAs okay structure highly resistant to UV rays they are highly resistant to UV rays they are they are less resistant to UV rays यह अल्ट्रा वाले rays जो हैं वो इसका कुछ नहीं बिगाड सकती बहुत resistant है यह UV rays को obviously destroy तो कर जाती है एक limit से जादा लेकिन यह resistant उसको बहुत जादा है यह जो है वो बिलकुल भी resistant नहीं है UV rays को जैसे UV rays को जैसे इस पर पढ़ती है यह इसके अंदर genetic mutation cause कर जाती है इसके लावी बहुत सारी बाते हैं मगर मैं बोस को लिखना नहीं चाते है यह वही जो content है आपकी किताब के अंदर लिखा हुआ है